एक समय की बात है, एक सुंदर सा बगीचा था जहां हर पल खुशी का मौसम था। इस बगीचे में एक छोटी सी तितली रहती थी जिसका नाम था तारा। तारा कभी भीड़ में नहीं घूमती थी, बल्कि वह अपनी सुंदरता के साथ चमकती रहती थी। एक दिन बड़ा सा शेर बगीचे में आया। तारा को देखकर शेर ने कहा, तुम इतनी छोटी हो, तुम्हें यहाँ क्या काम है? तारा मुस्कराई और बोली, मैं छोटी हूँ, लेकिन मेरी सुंदरता से मेरा अपना महत्व है। शेर ने हैरान होकर कहा, तुम्हें मेरा क्या महत्व हो सकता है? तारा ने मुस्कराते हुए कहा, हर किसी का महत्व है, चाहे छोटा हो या बड़ा। सुंदरता हर रूप में होती है और हर किसी की आंखों में वही देखना चाहिए। शेर ने इस बात को समझा और उसने भी तारा की सुंदरता को माना। उस दिन से शेर ने तारा को अपनी दोस्त मान लिया और बगीचे में हर कोने में सुंदरता को पहचाना।